पढ़ेंगे ओजोन। ओजोन कैसे बनता है, ओजोन बनाने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, आज इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो यहाँ पहले हेडिंग नोट कीजिए, ओजोन। ओजोन का सूत्र याद रखेंगे O3 होता है और ऑक्सीजन का सूत्र क्या होता है, O2 होता है। तो ओजोन का सूत्र क्या है, O3। इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट करते चलिएगा। तो अब यहाँ लिख लेंगे, ओजोन का खोज सन सत्रह सौ पचासी ईस्वी में वान मारम ने किया था। किसने किए थे? वान मारम नाम के वैज्ञानिक थे जो सत्रह सौ पचासी ईस्वी में किसका खोज किए थे, ओजोन का खोज किए थे। इन्होंने ऑक्सीजन गैस में विद्युत विसर्जन प्रवाहित करने पर उसमें से एक विशेष प्रकार की गंध आती है। मतलब ऑक्सीजन गैस में जब विद्युत विसर्जन किया गया तो उसमें एक विशेष प्रकार की क्या आती हैं, गंध आती हैं। अब अगला जो ध्यान देंगे, सानबीन। क्या थे? सानबीन ने सन 1840 ईस्वी में बताया कि यह गंध किसी नई गैस की है जिसके गुण ऑक्सीजन से क्या हैं, भिन्न हैं। मतलब सानबीन ने सन 1840 ईस्वी में बताए कि यह जो गंध आ रही है किसी नई गैस की है जिसमें जिसके गुण ऑक्सीजन से क्या हैं, भिन्न हैं, अलग हैं। सानबीन ने इस गैस का नाम क्या रखे, ओजोन नाम रखे। क्या नाम रखे? ओजोन रखा। तो याद रखिएगा, ओजोन गैस का नाम रखने वाले वैज्ञानिक कौन थे? सानबीन थे। और ओजोन गैस का सबसे पहले खोज किसने किए थे? वान मारम ने सत्रह सौ पचासी ईस्वी में ओजोन गैस का खोज किए थे। तो समझ में आ गया होगा कि ओजोन गैस का खोज कैसे हुआ। अब हम लोग पढ़ेंगे उपस्थिति, मतलब ओजोन की उपस्थिति क्या है। ओजोन की खोज वायुमंडल से की गई। किससे की गई? ओजोन की जो खोज हुआ वायुमंडल से की गई। यह वायुमंडल से 20 किलोमीटर की ऊंचाई, कितने किलोमीटर में? 20 किलोमीटर के ऊंचाई पर आखिरी परत के रूप में पाई जाती हैं। यह वायुमंडल से 20 किलोमीटर के ऊंचाई पर जो है आखिरी परत के रूप में पाई जाती है, जो सूर्य से आने वाली खतरनाक पराबैंगनी विकिरण को परावर्तित कर देती है। मतलब जो सूर्य से जो निकलने वाली जो पराबैंगनी जो किरण होती हैं, उस किरण को क्या करते हैं, परावर्तित कर देते हैं। परावर्तित मतलब जिस माध्यम से आते हैं उसी माध्यम में वापस कर देती हैं। तो समझ में आ गया होगा कि ओजोन की उपस्थिति क्या है और वायुमंडल में कितने किलोमीटर की ऊंचाई पर जो है यह आखिरी परत पाई जाती है, तो 20 किलोमीटर की ऊंचाई पर आखिरी परत के रूप में पाई जाती हैं। अब यहाँ बनाने की विधि के बारे में समझेंगे कि ओजोन गैस कैसे बनता है, अब इसके बारे में समझेंगे। तो अब यहाँ लिख लेंगे बनाने की विधि, मतलब ओजोन गैस बनाने की विधि क्या है। तो लिखेंगे जब ऑक्सीजन में विद्युत उत्सर्जन कराया जाता है तो ओजोन बनता है। कितना आसान है, जब ऑक्सीजन गैस में क्या किया जाता है, विद्युत उत्सर्जन कराया जाता है तो ओजोन बनता है। अब यहाँ ऑक्सीजन का सूत्र क्या है, O2 है, और यहाँ O2 जो है विद्युत जब विसर्जन किया गया है तो O3 बना है। अब यहाँ संतुलित के लिए यहाँ तीन लिख देंगे और यहाँ क्या लिखेंगे दो, दो तिहाई छः और तीन दूना छः, दोनों पक्ष आपस में क्या है, बराबर हैं। तो समझ में आ गया होगा कि ऑक्सीजन में जब विद्युत उत्सर्जन कराया जाता है तो कौन सा गैस बनता है, ओजोन गैस बनता है। अब ध्यान देंगे मोस्ट आईएमपी जो है कई बार परीक्षा में पूछा गया है, ओजोनाइजर क्या होते हैं। तो ओजोनाइजर की परिभाषा क्या है, ओजोन जिस ओजोन का जिस निर्माण जिस यंत्र में किया जाता है उसको क्या कहते हैं, ओजोनाइजर कहा जाता है। तो यहाँ लिख लेंगे ओजोन का निर्माण जिस यंत्र द्वारा किया जाता है उसे ओजोनाइजर कहते हैं। एक नंबर में कई साल से परीक्षा में पूछा जा रहा है कि ओजोनाइजर क्या होते हैं, तो लिखेंगे ओजोन का निर्माण जिस यंत्र द्वारा किया जाता है उसे ओजोनाइजर कहते हैं। कितना आसान है परिभाषा। तो इस परिभाषा को आप सभी विद्यार्थी अपने कॉपी में जब नोट कर लेंगे तो इसको क्या हो जाएगा, याद भी होता रहेगा। इसलिए अपने कॉपी में इसे क्या कीजिए, नोट करते चलिए। अब हम लोग पढ़ेंगे ओजोनाइजर के प्रकार। ओजोनाइजर कितने प्रकार के होते हैं, तो याद रखेंगे ओजोनाइजर जो होते हैं वह दो प्रकार के होते हैं। तो पहले हेडिंग को नोट कर लीजिए, ओजोनाइजर के प्रकार। ओजोनाइजर दो प्रकार के होते हैं। अब पहला का नाम क्या है, तो सीमेंस का ओजोनाइजर। क्या है, सीमेंस का ओजोनाइजर है। और दूसरा जो है बॉडी का ओजोनाइजर। यहाँ का कर लीजिएगा, बॉडी का ओजोनाइजर। तो यहाँ ओजोनाइजर दो प्रकार, सीमेंस का ओजोनाइजर और बॉडी का ओजोनाइजर। अब हम लोग समझेंगे सीमेंस का ओजोनाइजर क्या है, उसके बाद से समझेंगे बॉडी का ओजोनाइजर क्या है।
तो अब यहाँ पे चित्र के माध्यम से समझेंगे सीमेंस का ओजोनाइजर। तो यहाँ पे जो है क्रमशः ध्यान देंगे, इसकी जो आकार है ये यू आकार का है। किस आकार का है? जो ओजोनाइजर जो है सीमेंस, इसका आकार क्या है? तो सीमेंस का जो ओजोनाइजर का जो आकार है ये यू आकार। देखिए मतलब ये पत्ती जो बना हुआ है, ध्यान से देखेंगे किस आकार का है, यू आकार का जो है किसका बना हुआ है, कांच का जो है नली होता है। इसके दोनों सिरे पर टीन की, या बगल में देख रहे हैं टीन की पत्ती, ऊपर जो काला रंग दिखाई दे रहा है यह टीन की पत्ती जो है ऊपर है, और यहाँ नीचे भी ये जो है टीन की पत्ती जो है दोनों सिरों पे लगी रहती है। मतलब ये पहला सिरा जो है और ये दूसरा सिरा, दोनों सिरों पे क्या होती है, टीन की पतली परत लगी होती है। और इसका जो संबंध होता है, यहाँ ध्यान से देखेंगे, इसका संबंध मतलब किससे ये जुड़ा है, तो प्रेरक कुंडली से जुड़ा है। किससे? प्रेरक कुंडली से जुड़ा रहता है। मतलब सीमेंज का ओजोनाइजर का आकार यू आकार का होता है। इसमें जो होते हैं टीन की जो है पत्ती लगा होता है, दोनों सिरों पे लगा होता है। और टीन के पत्ती का संबंध किससे होता है, तो प्रेरक कुंडली से होता है। इस कांच के नली के ऊपर जो है ऑक्सीजन, इस कांच के जो ऊपर जो देख रहे हैं कांच के जो है इसमें क्या है, ऑक्सीजन गैस जब भेजा जाता है तो वह 10% भाग ही ओजोन बनता है। तो इसे अपने कॉपी में चित्र को बना लीजिएगा, बहुत आसान चित्र है, बस थोड़ा सा आप लोग ध्यान देंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो अब यहाँ लिख लेंगे, इस ओजोनाइजर में कांच के यू आकार के नली होती हैं। किस आकार की? यू आकार के जो है कांच की यह नली बना हुआ है। और इसमें क्या होता है, दोनों सिरों पर टीन की पत्ती, किसकी? टीन की पत्ती दोनों सिरों पर लगी होती है। तो यहाँ लिखेंगे जिसके दोनों सिरों पर टीन के पतली परत लगे होते हैं, जिनका संबंध प्रेरक कुंडली से होता है। मतलब इनका जो संबंध किससे है, तो प्रेरक कुंडली से है, प्रेरक कुंडली से जुड़ा है। तो प्रेरक कुंडली से होता है। इस कांच के नली के ऊपर से ऑक्सीजन भेजा जाता है। मतलब यह जो कांच का जो बना था इसमें कौन से गैस को भेजा जाएगा, ऑक्सीजन गैस को जब इसके अंदर भेजा जाएगा तो इसका 10% भाग ओजोन में क्या होता है, बदल जाता है। मतलब जब यह ऑक्सीजन गैस यू आकार के नली में जाएगा तो यहाँ पर ओजोनोकृत ऑक्सीजन जो है O3 जो बना हुआ है यह कितने प्रतिशत बनेगा, तो 10% जो है ओजोन गैस में बदल जाता है। तो कितना आसान है सीमेंस का ओजोनाइजर, आप सभी विद्यार्थी समझ लिए होंगे कि वो जो, जो सीमेंस का ओजोनाइजर है किस आकार का है, यू आकार का है, और इसमें किसकी पत्ती लगी होती है, तो टीन की पत्ती लगी होती है, और उसका संबंध किससे है, तो प्रेरक कुंडली से है। तो आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में क्या कीजिए, नोट कर लीजिए और चित्र को बना लीजिए। अब हम लोग पढ़।